Everyone, welcome back to our channel. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है उत्तराखंड की प्रमुख झीलें और ताल। इनको कैसे याद करना है कि नैनीताल में कौन सा ताल, कौन सी झीलें हैं, उधम सिंह नगर में कौन सी है, ये सब आपको बस ट्रिक से दो चार लाइंस याद करनी है और आपकी ये सारे जो ताल हैं वो क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद जो तालों से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं वो भी सारे मैंने इसमें कवर करे हैं। तो वन बाय वन हम देखते हैं। देखिए, सबसे पहले है, आपको ये पता ही है कि नैनीताल, नैनीताल को झीलों की नगरी भी कहा जाता है। नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन से, ये जो नैनीताल है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की बात करिए, नैनीताल ज़िले में कौन कौन से ताल हैं, तो ये सारे हैं भीमताल, नैनीताल, ये जो सारे निकले हुए हैं, नौकुचिया ताल, सात ताल, सूखा ताल। तो इसके लिए आपको क्या फॉर्मूला याद रखना है, आपका फॉर्मूला है भीम ने हरी नौकर नौकर के साथ सूखा मलबा सड़ाया। भीम ने हरी नौकर के साथ सूखा मलबा सड़ाया, या फिर नैनीताल में सड़ाया भी बोल सकते हैं इसको भी, तब आपको याद रहेगा कि नैनीताल की बात हो रही है, नैनीताल जिले की बात हो रही है। तो भीम से क्या हो गया आपका भीमताल, हरी से हो गया आपका हरीश ताल, नौकर से हो गया आपका नौकुचिया ताल, सात से हो गया आपका सात ताल, सूखा से हो गया आपका सूखा ताल, मलबा से हो गया मलबा ताल, और खा से यहाँ पे हो गया खुरपा ताल, और सड़ी सड़ाया से आपका सड़िया ताल। और नैनीताल में अगर बोलते हैं कि नैनीताल में सड़ाया तो नैनीताल से नैनीताल हो जाएगा। अब दूसरा है आपका उधम सिंह नगर में स्थित ताल, जो इम्पोर्टेंट है वो यहाँ पे ही है आपके, भीमताल हो गया या नौकुचिया ताल हो गया, कुछ ये इम्पोर्टेंट है। बट आपको अगर कोई क्वेश्चन आता है कि द्रोण ताल कहाँ है, तो सुना भी नहीं होता बहुत से लोगों ने कि द्रोणताल कहाँ है, कि गढ़वाल रीजन के बहुत से लोगों ने इनके नाम, ये तो मोस्टली सुने हुए लोग होते हैं, बट ये वाले नहीं सुने होते, तो आपको ये याद रखने हैं। अगर आ गया कि किस जिले में है तो उसको आपको कैसे याद रखना है कि गुरु द्रोण गिरे धम से। गुरु द्रोण कैसे गिरे? धम से गिरे। कहाँ गिरे? कहीं नहीं गिरे। ये है आपकी ट्रिक। गुरु से गुरु आपका खाली हो गया, द्रोण से हो गया आपका द्रोणताल, गिरे से हो गया आपका गिरीताल, और धम से हो गया है आपका उधम सिंह नगर। तो आपको उधम सिंह नगर की भी याद हो गए हैं। अब तीसरा है आपका चंपावत में स्थित ताल। तो चंपावत में आपका श्याम, दो ताल हैं आपके, श्याम ताल और झिलमिल ताल। तो श्याम झिलमिल तम चमके या कुछ भी बना सकते हो, दो इजी से हैं, श्याम ताल और झिलमिल ताल, और तीसरा चमके से आप उसको कर सकते हो चंपावत। चौ पाँच, अब आपके अल्मोड़ा में स्थित ताल। अब अल्मोड़ा में आपका एक ही ताल है, तड़ाग ताल। तो आप ऐसे याद कर सकते हो, ड़ा ड़ा दोनों में आ रहा है तो ये आपको इजीली याद हो जाएगा। तड़ाग ड़ा आ रहा है और अल्मोड़ा में भी ड़ा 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 आ रहा है, तो ये आपका इजीली हो जाएगा, इसमें कुछ ज़्यादा वो नहीं है। अब लास्ट जो बच रहा है आपका सुकुंडा ताल, तो ये एक लास्ट बचा है जो किसी फॉर्मूले में नहीं आया है, तो ये किसका हो गया आपका बागेश्वर का हो गया।
तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो कुमाऊं में है वो आपके नैनीताल के ताल हैं, और जो गढ़वाल रीजन में है वो आपके जो सबसे ज़्यादा वैसे झीलें हैं वो चमोली में स्थित हैं, बट यहाँ पे टिहरी में स्थित तालों से भी आपके बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो आपको एक क्वेश्चन ध्यान रखना है कि उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा कहाँ है, सॉरी गढ़वाल रीजन में सबसे ज़्यादा कहाँ है, वो आपकी चमोली में है। अब देखिए टिहरी के जो चाल ताल हो गए हैं, ये देखिए यमताल, मसूर ताल, सहस्त्र ताल, महासर ताल, अप्सरा ताल, भिलंग ताल और बासुकी ताल। तो इसके लिए जो फॉर्मूला है वो है यमलोक में सहस्त्रों महान अप्सरा भी वास करती हैं। ये इजी सी लाइन होती हैं, ये वैसे भी याद हो जाती है कि यमलोक में सहस्त्रों महान अप्सरा भी वास करती हैं। और ये ताल हो गए या कुंड हो गए या नदियाँ हो गई, ये इतनी सारी हैं कि आप इन्हें वैसे याद करो तो बहुत टफ पड़ जाता है। जिसको याद हो जाती है तो बहुत बढ़िया है, वो वैसे भी याद कर सकता है, बट जिनको याद नहीं हो रही है तो वो ट्रिक्स ही फॉलो फॉलो करें, बट बस ट्रिक्स पे ही ना अटके रहें। उसके बाद अपनी लाइंस को आगे बढ़ाते रहें, उनको समझते रहें कि हमको आगे कैसे बढ़ना है। अब देखिए यमलोक से आपका हो गया है यमताल, में से हो गया आपका मसूर ताल, सहस्त्रों से हो गया आपका सहस्त्र ताल, महान से हो गया आपका महासर ताल, अप्सरा से हो गया अप्सरा ताल, भी से हो गया आपका भिलंग ताल। भी से आपको पता भी होना चाहिए कि अभी इससे पहले हमने कौन सी वीडियो में नदी तंत्र में कौन सी नदी देखी थी, भिलंगना देखी थी। भिलंगना कहाँ मिल रही थी, गणेश प्रयाग टिहरी में मिल रही थी। अब देखिए टिहरी से कौन सा ताल भी है, भिलंग ताल भी है। इस तरीके से आपको चीज़ें जोड़नी आनी चाहिए। और वास से हो गया आपका वासुकी ताल। तो ये आपके सारे टिहरी के ताल हो गए हैं। अब उसके बाद आता है हमारे पास कि उत्तरकाशी जिले के कौन कौन से ताल हैं। तो उत्तरकाशी में आपके काणा ताल, देवताल, नचिकेता ताल ये जो हैं, तो इसका आप फॉर्मूला है काशी देव नीचे डंडा खड़ा लिए भर भर रोए, उत्तर बयां कैसे करूं। तो बहुत रो रहे हैं कि उत्तर कैसे बयां करूं मैं। काशी देव जो है नीचे डंडा खड़े करके ऐसे डंडा खड़ा करा और यहाँ पे मुंडी टेक के अपना बहुत भर भर रोए कि उत्तर बयां कैसे करूं। अब देखिए काशी से हो गया आपका काणा ताल, देव से हो गया देवताल, नीचे से हो गया नचिकेता ताल, डंडा से हो गया डोंडी ताल। उसके बाद है आपका लिए से हो गया आपका, यहाँ पे लिए है, ये हो गया आपका लामा ताल, भर भर के है आपका भराणसर ताल, और रोए से हो गया आपका रोहिसाड़ा ताल। फिर बयां से हो गया बयां ताल और के से हो गया केदार ताल। तो ये हो गया आपके उत्तरकाशी जिले के सारे ताल। उसके बाद आता आपका कि जो रुद्रप्रयाग में जो ताल स्थित हैं उनका क्या शॉर्टकट है वो हम देखते हैं।
अब देखिए रुद्रप्रयाग जिले के जो ताल हैं, ये केदार बाब केदारनाथ जी का वो है, बाबा केदार का रुद्रप्रयाग जिला। तो इसका फॉर्मूला है रुद्रदेव बांसुरी बांध चोर पकड़ लाए। अब वैसे तो बांसुरी बांधते हैं कृष्ण भगवान जी पर, यहाँ पे रुद्रदेव शिव भगवान जी ने बांसुरी बांध चोर वो पकड़ लाए। तो रुद्र से हो गया आपका रुद्रप्रयाग, रुद्र से रुद्रप्रयाग, देव से हो गया आपका देवरिया ताल, बांसुरी से हो गया आपका बांसुकी ताल, बांध से हो गया बधानी ताल और चोर से हो गया आपका चोराबाड़ी ताल। चोराबाड़ी ताल से रिलेटेड क्वेश्चन भी मैं आपको बताऊंगी जो बहुत इंपॉर्टेंट है, नीचे अभी जब सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आएंगे। अब उसके बाद जो सबसे ज़्यादा आपके जो आ, मैंने बताया था कि सबसे ज़्यादा यहाँ गढ़वाल में जो सबसे ज़्यादा ताल स्थित हैं वो आपके चमोली में स्थित है। तो आप देख सकते हो कि इतनी बड़ी लिस्ट है, तो इसके लिए हमें एक पोएम याद करनी पड़ेगी। और वैसे भी आपको ये ध्यान रखना है कि आपने ऊपर के सारे ताल याद कर लिए हैं, जो नहीं बचा है वो आपका कहाँ बचा है, चमोली में बचा है। जब आपको उत्तरकाशी का पता है, टिहरी का पता है, रुद्रप्रयाग का पता है, जो चीज़ें नहीं आई वो कहाँ आएंगी, वो चमोली में आएंगी। और उसके लिए एक पोएम भी है कि हम संत बिराजे विष्णुलोक, सिद्धलिंग मणि की झलक देख, आछरियाँ सुनाए गाना, माता कावेरी नर से गुस्साए। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने सब के लिए अब लिखा हुआ है कि जो जो जिससे रिलेटेड है। हमसे हो गया होमकुंड। एक चीज़ ध्यान रखिए कि होमकुंड और हेमकुंड दो अलग अलग चीज़ें हैं, तो वो अभी नीचे क्वेश्चन आएगा तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। और आपको ध्यान रखना है कि होमकुंड और हेमकुंड अलग अलग हैं। तो आप इसको देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो ये लोकपाल झील की मैं बात कर रही हूँ, ये है आपका हेमकुंड, हेमकुंड साहिब से, और होमकुंड अलग है। तो हम हम का हो गया होमकुंड, संत का हो गया सतोपंथ। सतोपंथ से मैंने आपको बताया था कि कौन सी नदी निकलती है, अलकनंदा नदी निकलती है चमोली से, सतोपंथ आपकी जगह से, सतोपंथ ग्लेशियर से। तीसरा हो गया आपका बिराजे से हो गया विरही ताल, विष्णु से हो गया विष्णु ताल, लोक से हो गया आपकी लोकपाल झील, सिद्ध से हो गया सिद्ध ताल, लिंग से हो गया लिंग ताल, मणिताल, ये हो गया झलताल, आछरिया से हो गया आपका आछरिया ताल, सुनाई से हो गया सूखा ताल और गाना से हो गया आपका गोहना ताल। नीचे हो गया आपका मातृका ताल, कावेरी कागभूषणी ताल, नर से हो गया बे, ना से हो गया आपका, इससे याद रखिए आपकी बेनी ताल, से से हो गया नरसिंह ताल और गुसाई से गुड़ियार ताल। तो वैसे आपको इतनी बड़ी पोएम याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको बाकी सारे याद कर लेने, जो नहीं आ रहे हैं उसमें वो आपके चमोली में आ जाएंगे। अब जो इस आपके तालों से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं वो हमको याद रखने हैं कि कौन कौन से क्वेश्चंस इससे रिलेटेड बन सकते हैं। एक तो ये बनता है कि कौन सा ताल कहाँ स्थित है, वो हमने सारे शॉर्टकट से याद कर लिया है। इसमें भी हम कुछ कुछ ट्रिक्स अप्लाई करेंगे। अब देखिए, यहाँ पे है नैनीताल, इसको बोलते हैं सरोवर नगरी। तो इसकी जो खोज की थी वो करी थी सीपी बैरन ने। तो किसने करी थी खोज? बैरन ने। बहुत बैरन आदमी था वो, उसने क्या करी थी? नैनीताल की या नैनी झील की खोज करी थी। तीसरा है आपका भीमताल। भीमताल है आपका त्रिभुजाकार और ये है कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल। अब आपको पता है कि जो भीम थे वो बहुत बड़े थे और उन्होंने जो गदा पकड़ा है वो ऐसे याद कर लीजिए कि त्रिभुज के आकार का क्या करा है, गदा पकड़ा हुआ है। तो भीमताल की जो शेप है, आकृति है, वो कैसी है? त्रिभुजाकार है और ये सबसे बड़ा है। भीम से हमें पता चल जाएगा कि सबसे बड़ा है। तो कुमाऊं का, अब ये ध्यान रखना है कि कुमाऊं का और गढ़वाल का दो अलग अलग चीज़ें आ जाती हैं। अगर क्वेश्चन आए कुमाऊं का सबसे बड़ा, और ये भी हमने याद कर लिया कि भीमताल कहाँ है, ऊपर फॉर्मूले से हम याद कर चुके हैं कि भीमताल नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और जो भीम है उन्होंने त्रिभुज के आकार का अपना गदा पकड़ा हुआ है और सबसे बड़े तो वो हैं ही। अब तीसरा आता है हमारा नौकुचिया ताल। तो नौकुचिया ताल की जो शेप है वो है नौ कोने वाले, यानी कि इसके कितने कोने हैं? नौ कोने हैं। अब नौ कोनों से तो नौ से तो आपको ध्यान आ ही जाएगा कि क्वेश्चन समझ में आ जाएगा कि नौ कोने वाला ताल कौन सा आपका नौकुचिया ताल हो गया। अब दूसरा पॉइंट बनता है कि सबसे गहरा। जब आपको पता चल गया, दो ही चीज़ें बनती है, तो सबसे बड़ा और सबसे गहरा। सबसे बड़े का हमें पता चल गया भीमताल है। सबसे गहरा कौन सा होगा? नौकुचिया ताल। इसका नाम भी बड़ा सा लग रहा है तो सबसे गहरा है, ऐसे ऐसे नौकुचिया बहुत गहरा है, तो ये याद हो गया। बड़ा तो आपको पता है भीम है, गहरा कौन सा है? नौकुचिया ताल। अब उसके बाद आता है आपका सात ताल। सात ताल में क्या है, ये बहुत से तालों का समूह है और इसकी जो आकृति है वो है अश्व के खुर के समान। अश्व क्या होता है? घोड़ा। तो घोड़े का जो खुर होता है उसके समान इसकी आकृति है। लेकिन इसमें कौन कौन से ताल सम्मिलित हैं? इसमें आपके गरुड़ ताल, राम लक्ष्मण ताल, सीता ताल और नल दमयंती ताल। अब एक क्वेश्चन इससे पहले बना था कि नौ कोनों वाला कौन सा है, तो नौ कोनों वाला तो आपका नौकुचिया निकल चुका था क्योंकि इसके नौ से नौ समझ में आ जाएगा। दूसरा आता है आपका कि कुमाऊं में पांच कोनों वाला ताल कौन सा है, तो ये है आपका नल दमयंती। अब इसको आप ऐसे याद कर सकते हो कि नल को आप एक मान लो, एक, और दमयंती में कितने आ रहे हैं? चार आ रहे हैं, एक दो तीन चार, चार और एक पाँच, तो पांच कोनों वाला कौन सा हो गया आपका? नल दमयंती। जब आप बार बार पढ़ोगे तो वैसे भी याद हो जाता है, पर फनी वे में याद करो तो नल को एक मान लो और दमयंती को चार मान लो, तो ये पांच कोने वाला ताल कौन सा हो गया आपका? नल दमयंती ताल। उसके बाद आता है आपका श्याम ताल। तो इसका जो रंग है ये श्याम रंग का जल है, यानी कि काले रंग का इसका जल है। और इसके जो निकट आश्रम स्थित है वो है आपका विवेकानंद आश्रम स्थित है। अब मैंने आपको पहले बताया था कि श्याम ताल कहाँ है, केवल दो ताल थे, झिलमिल और श्याम। चमके, चमके से था आपका चंपावत, तो ये आपको समझ में आ जाएगा कि श्याम ताल है आपका। और इससे दूसरा क्वेश्चन भी ये बन जाएगा कि विवेकानंद आश्रम कहाँ स्थित है, तो वो भी आपका चंपावत में स्थित है। तो ये दो क्वेश्चन आपके यहाँ पे बन गए हैं। अब तीसरा है, उसके बाद है आपका झिलमिल ताल, झिलमिल ताल भी आपका चंपावत में है, ये हम ऊपर कर चुके हैं। अब झिलमिल ताल की आकृति क्या है? गोलाकार है। अब गढ़वाली में एक होता है कि झिलमिलाट हो रहा है, तो मतलब ऐसे गोले गोले बन रहे होते हैं आंखों के आगे, तो वही आपको याद रखना है कि झिलमिल कैसा हो रहा है, गोला गोला सा बन रहा है, तो उसकी आकृति कैसी है, गोलाकार है। अब आप देख लीजिए आपके कितने क्वेश्चन यहाँ से बन गए। एक तो भीमताल वाला बन गया कि भीम बड़े हैं और त्रिभुज के आकार का उन्होंने गदा पकड़ा है, ये बन गया। और नल दमयंती वाला बन गया और झिलमिल ताल वाला बन गया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे ही अगर कुछ बनता है ताल से रिलेटेड, ये पूरा चैप्टर है जो नदी तंत्र हो गया, इसमें आपके फिर ताल एवं झीलें होती हैं, कुंड होते हैं और उसके बाद है आपका ग्लेशियर, ये सारे एक साथ हैं। तो ये जो चैप्टर है ये आपका पूरा शॉर्ट ट्रिक से हो जाएगा और बहुत अच्छा भी चैप्टर है और क्वेश्चन इससे बनते हैं। उसके बाद आपका हमारा जो अगला आ जाता है वो आता है आपका गढ़वाल क्षेत्र की झीलें। अभी तक जो हमने ऊपर पढ़ी ये थी हमारी कुमाऊं की, अब है हमारे पास गढ़वाल की। अब देखिए कुमाऊं में तो दो था कि बड़ा अलग था और गहरा अलग था, लेकिन गढ़वाल में एक ही है जो कि बड़ा भी है और गहरा भी है, जो है सहस्त्रताल। और सहस्त्रताल हमारा टिहरी में स्थित है। अब देखिए सहस्त्र मतलब हजारों, बहुत सारा, तो ये बहुत सारे होते हैं, बहुत बड़ी रकम होती है। सहस्त्र मतलब हजार रुपये मेरे पास बहुत सारी, बहुत बड़ी रकम है, तो इसका मतलब ये हो गया कि सबसे बड़ी भी यही होगी और ये गहरी भी होगी। सहस्त्र जरा सुनने में भी बड़ा सा लग रहा है, तो इसका मतलब गढ़वाल की सबसे बड़ी क्या होगी, सहस्त्र, सबसे गढ़वाल की सबसे बड़ी झील सहस्त्र ताल हो गया। उसके बाद आता है बासुकी ताल। तो बासुकी ताल है का जो पानी है वो याद रखना आपको कि लाल पानी है। क्वेश्चन आता है कि लाल रंग का पानी किस झील का है, तो वो है बासुकी ताल का। अब इसके बाद है सतोपंथ। सतोपंथ से मैंने आपको बताया था कि किसका अलकनंदा नदी निकलती है सतोपंथ झील से, और इसका आकार कैसा है, त्रिभुजाकार। आप कुमाऊं में भी देख देख चुके हैं कि त्रिभुजाकार कुमाऊं में कौन सा था, भीमताल, उन्होंने भीम ने त्रिभुज के आकार का गदा पकड़ा था। और गढ़वाल में कौन सा है त्रिभुजाकार, सतोपंथ ताल, जिससे निकलती है आपकी अलकनंदा नदी। और इसके सामने जो दो कुंड हैं वो हैं आपके चंद्र और सूर्य नाम के दो कुंड हैं सतोपंथ ताल के नज़दीक में। और इसके उसके बाद है बिरही ताल। इस ताल को गौना झील भी कहते हैं और ये बिरही नदी का उद्गम स्थान है। उसके बाद है लिंगा ताल तथा आछरी ताल, जो कि फूलों की घाटी में स्थित है। फूलों की घाटी आपको पता होनी चाहिए कहाँ है, चमोली में है। तो ये लिंगा ताल और आछरी ताल कहाँ स्थित है, फूलों की घाटी में। अब है हमारे पास फाचकंडी बया ताल। तो अगर क्वेश्चन आता है कि उबलता हुआ पानी कहाँ मिलता है, किस झील का है, तो वो है आपका फाचखंडी बया ताल का। अब पानी जो उबलता है वो फच फच करके उबलता है, आप ऐसे याद कर सकते हैं फनी वे में। तो कैसे उबलता पानी, फच फच करके। तो किसका उबलता हुआ पानी हो गया, फाचखंडी बया ताल का।
अब है डोडी ताल। तो डोडी ताल किसका आकार का है? षटकोण आकार का। षटकोण मतलब छह उसकी भुजाएं हैं। आप देख रहे होंगे कि अभी तक एक त्रिकोण हो गया। गढ़वाल में कौन कौन सा आया? त्रिकोण सतोपंथ में आया। तो षटकोण किसका है? डोडी ताल का। सारे के सारे आप एक तरफ से कोरिलेट करते जाइए कि कुमाऊं में हमने चार तीन पढ़ लिए थे, गढ़वाल में हमारे पास ये आ गया कि सॉरी कुमाऊं में हमने दो पढ़े थे, गढ़वाल में भी दो आ चुके हैं, एक त्रिकोण आ चुका है और एक षटकोण आ चुका है। उसके बाद है आपका महासर ताल। तो इसकी आकृति जो है वो दो कटोरी नुमा आकृति है, दो कटोरों के समान इसकी आकृति है और इसको भाई बहन का ताल भी कहते हैं। तो भाई हो गया महा और सर हो गया आपका बहन। ऐसे आप याद रखिए कि भाई बहन, दो भाई क्या हो, भाई क्या हो गया महा और सर हो गई उसकी बहन। तो भाई बहनों वाला ताल क्या हो गया आपका महासर ताल। अब एक इसके बाद आता है रूपकुंड। इसको हम बोलते हैं कंकाली ताल। इसमें माना जाता है कि कोई राजा था और उसके सैनिकों के कंकाल इसमें अभी तक भी पाए जाते हैं। तो रूपकुंड को क्या कहा जाता है हमारा कंकाली ताल। अब है हमारा होमकुंड और हेमकुंड। ये देखिए मैंने आपको बताया था होमकुंड, हेमकुंड को लोकपाल झील कहा जाता है और ये सिखों का बहुत पवित्र स्थान है। और होमकुंड है यहाँ पे आपका नंदा देवी का डोला, जो इसके किनारे एक चबूतरा बना गया है, होमकुंड में नंदा देवी का डोला रखा। तो ऐसे याद रखिए कि नंदा देवी का होम क्या हो गया, होमकुंड में रखा था। और लोकपाल से आपको याद रखना है, लोकपाल है आपका हेमकुंड, जो कि इनका सिखों का बहुत पवित्र स्थान है और यहाँ पे सिखों के दसवें गुरुजी ने तपस्या की थी। उसके बाद आपका आता है सुरवत सॉरी बद्रीनाथ। और बद्रीनाथ के लिए ये मान्यता है कि ये शेषनाग के जो अश्रु हैं, आंसू हैं, उनसे बना हुआ इसको माना जाता है बद्रीनाथ की झील को। अब देखिए यहाँ पे देख रहे हो आप सुरवदी या चौराबाड़ी ताल, इसे कहा जाता है गांधी सरोवर। सुरवदी इसलिए कहा जाता है कि जब गांधी जी मरे थे तो 1948 में जो उनकी अस्थियों का विसर्जन किया था वो चौराबाड़ी ताल में ही किया था। इसी वजह से इसका नाम गांधी सरोवर भी कहा, तब से गांधी सरोवर भी कहा जाता है। और जो आपकी उत्तराखंड में केदारनाथ में जो आपदा आई थी वो इसी बांध, इसी ताल ग्लेशियर के या इसी झील में पानी के बढ़ने से मंदाकिनी नदी में जो था जल ज़्यादा हो गया था और इसी वजह से वो केदारनाथ में आपदा आई थी। उसके बाद है डोडी ताल। तो डोडी ताल ये आपको मैं पहले बता चुकी हूँ, छह कोनों वाला है। अब है भेक ताल। भेक ताल की आकृति कैसी है? अंडाकार। तो अंडे को क्या करते हैं हम? सेकते हैं। तो सेकना नहीं बोलना, अंडे को हम भेंकते हैं। तो अंडाकार आकृति किसकी है? भेंक ताल की। ये आपको याद रखना, अंडे को आज से सेकोगे नहीं, आज से आप अंडे को भेकोगे। अब उसके बाद है यहाँ पे राम तीर्थ सुमन सागर।
ये राज्य की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। तो जो हमारी टिहरी झील है, टिहरी लेक है, उसी का नाम रामतीर्थ सागर है या फिर सुमन सागर उसको कहा जाता है। तो ये इससे दो क्वेश्चन बन गए हैं कि अगर रामतीर्थ सागर किसको कहा जाता है, टिहरी लेक को, या सुमन सागर किसको कहा जाता है, टिहरी लेक को। और राज्य की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है, यही है टिहरी लेक। तो ये आपके दो क्वेश्चन यहाँ से बन चुके हैं। I hope कि आपको जो ये शॉर्ट ट्रिक्स हमने आज बताई हैं वो आपके, आपको समझ में आई होंगी और आप चीज़ों को कोरिलेट करना समझ रहे होंगे। अब हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में कुछ अच्छी ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।